So hi everyone, फिर से एक और न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अगर आप लोग भी झारखंड के रहने वाले हैं और ऑनलाइन character certificate बनवाना चाहते हैं तो ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। आप लोग को तो पता ही होगा कि अभी के टाइम पे आपके पास character certificate नहीं है तो आप लोग कोई भी कंपनी, government job या फिर कोई भी ऑनलाइन शॉप जैसे csp, csc चलाते हैं तो वहां पर character certificate की नीड होती है, यानी कि ज़रूरत पड़ती है। ऐसे में आप लोग घर बैठे मोबाइल या कंप्यूटर से किस प्रकार से ऑनलाइन आवेदन करेंगे, आज की इस वीडियो में हम step by Step बताने वाले हैं। तो वीडियो में आप लोग अंत तक बने रहें। साथ ही दोस्तों, अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर लें एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। वीडियो पसंद आए या फिर हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले तो आप लोग सिटीजन सर्विसेज के इस ऑफिशियल पोर्टल पे आ जाएंगे। मैंने इस पोर्टल का लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दे रखा है, आप क्लिक करके इस पोर्टल पे विजिट कर सकते हैं। जब आप लोग इस पोर्टल पे आ जाते हैं तो आप लोग यदि पहले से ही यूजर आईडी बना के रखे हैं तो यहाँ पे यूजर नेम एंड उसके बाद यहाँ पे पासवर्ड को फिल कर लेना है। कैप्चा जिस टाइप का लिखा हुआ है कैप्चा डाल लेना है एंड लॉगिन करके जो है आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे फर्स्ट टाइम अप्लाई करने वाले हैं, तो सबसे पहले हम यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं। तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। अब यहाँ पे क्लिक है टू रजिस्ट्रेशन योरसेल्फ का एक ऑप्शन मिल जाता है, यानी कि आइकन मिल जाता है, इस पर क्लिक कर लेना है। अब आप लोग के सामने सिटीजन रजिस्ट्रेशन का पेज खुल जाता है। तो यहाँ पे जो जो भी डेटा यहाँ पे मांगा जा रहा है सा, सारे डेटा को जो है फिल कर लेना है। तो डेटा में यहाँ पे जिसमें जिसमें भी स्टार लगा हुआ है, यानी कि रेड मार्क लगा हुआ है, वही सबको सिर्फ फिल करना है, यानी कि भरना है। तो सबसे पहले यहाँ पे व्यक्तिगत विवरण में आप प्रथम नेम को भरेंगे, उसके बाद आप लोग का मिडिल नेम क्या है उसको भर लेना है। नेक्स्ट में यहाँ पे अंतिम नेम को भर लेना है। उसके बाद यहाँ पे लिंग को सिलेक्ट कर लेना है कि आप लोग पुरुष है कि महिला है, यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे आईडी संख्या में यहाँ पर आप अपने आधार संख्या को भर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे राइट साइड में आपको मोबाइल नंबर मिल जाता है, तो आप, आप अपने यहाँ पे मोबाइल नंबर को फिल कर लेंगे। नेक्स्ट में यहाँ पे ईमेल आईडी को भर लेना है। उसके बाद पहचान के प्रकार में यहाँ पे आप लोग जैसे ही क्लिक करेंगे तो बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आधार कार्ड को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नीचे आ जाना है। नीचे यहाँ पे आप लोग को आयु पैनल भरने का रहता है। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पे जन्म तिथि को सिलेक्ट कर लेंगे। जो भी जन्म तिथि है उसको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे ही आप लोग सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे आयु, जन्म का वर्ष, आयु सीमा यहाँ पे ऑटोमेटिक जो है फिल हो जाता है। अब आप लोग स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे आ जाएंगे। नीचे यहाँ पे पता में जिसमें जिसमें जो है स्टार का मार्क्स लगा हुआ है उसी को फिल कर लेना है, यानी कि भरना है। तो सबसे पहले यहाँ पे ग्राम या फिर नगर के नेम को इंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे तहसील यानी कि आप लोग का ब्लॉक क्या है, ब्लॉक के नेम को भर लेना है। अब यहाँ पे वर्तमान पता में देख रहे होंगे कि अस्थायी पता और वर्तमान पता एक ही है। यदि दोनों सेम है तो यहाँ पे हाँ पे टिक करेंगे, अदरवाइज नहीं पे टिक कर लेंगे। यहाँ पे देश का नेम जो है ऑटोमेटिक फिल रहता है, यानी कि सिलेक्ट रहता है।
उसके बाद यहाँ पे राज्य के नेम को सिलेक्ट कर लेना है। Then यहाँ पे आप लोग जिस भी डिस्ट्रिक्ट से अप्लाई कर रहे हैं उस जिला के नेम को सिलेक्ट कर लेना है। आप लोग का पुलिस स्टेशन क्या पड़ता है उस पुलिस स्टेशन के नेम को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। एंड यहाँ पे आप अपने एरिया के जो है पिन कोड को भर लेंगे। अब आप लोग नीचे आ जाएंगे। नीचे यहाँ पे आप लोग को देखने को मिल रहा होगा लॉगिन विवरण। तो यहाँ पे जो है एक अच्छा सा यूजर आईडी क्रिएट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे जो है पासवर्ड और पासवर्ड की पुष्टि करने में जो है दोनों में सेम पासवर्ड को क्रिएट कर लेना है। नेक्स्ट में यहाँ पर दो सुरक्षा प्रश्न को ऐड कर लेना है। जो भी ऐड करेंगे, ऐड करने के बाद यहाँ पे जो है सुरक्षा उत्तर में उसका आंसर दे देना है एंड जोड़े वाले आइकन पर क्लिक कर लेंगे। जैसे ही जोड़े वाले आइकन पे क्लिक करते हैं तो नीचे यहाँ जो क्रम संख्या सुरक्षा प्रश्न दिख रहा है, यहाँ पे दोनों क्वेश्चन आप लोग का जो है शो हो जाता है। साथ में आप लोग का आंसर भी यहीं पे शो हो जाता है। उसके बाद जब ये सब डेटा को फिल कर लेते हैं तो नीचे जो है पेस्ट करे का एक आइकन मिल जाता है, उस आइकन पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आप लोग का जो है यहाँ पे यूज़र आईडी यहाँ पे बन जाता है। साथ में आप लोगों ने जो पासवर्ड रखा वो भी क्रिएट हो जाता है। अब आप लोग के पास जो है साइनिंग का पेज खुल जाता है। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पे यूजर नेम को इंटर कर लेंगे। आप लोगों ने जो पासवर्ड को सेट करके रखा है उस पासवर्ड को फिल कर लेना है। Then यहाँ पे कैप्चा जिस टाइप का लिखा हुआ है उसी तरह के कैप्चा को भर लेना है। उसके बाद लॉगिन वाले आइकन पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही लॉगिन पे क्लिक करते हैं आप लोग के सामने जो है सिटीजन सर्विसेज में आप लोग का प्रोफाइल खुल जाता है। अब आप लोग यहाँ से character certificate यानी कि आचरण प्रमाण पत्र जो है अप्लाई कर पाएंगे। तो अप्लाई करने के लिए यहाँ पे जो नागरिक सेवा का एक आइकन मिल जाता है, इस पे कर्सर को लेकर के आना है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग को मिल जाता है चरित्र प्रमाण पत्र अनुरोध, इस पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे जो फर्स्ट में मिल जाता है चरित्र प्रमाण पत्र अनुरोध जोड़े, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। अब आप लोग के सामने एक पॉपअप आ जाता है, तो यहाँ पर जो हाँ का आइकन मिल जाता है इस पर क्लिक कर लेना है। अब आप लोग के सामने चरित्र प्रमाण पत्र अनुरोध का पेज खुल जाता है। तो यहाँ पे जो है आप लोग को तीन स्टेप फॉलो करने का होता है। फर्स्ट तो यहाँ पे आवेदक विवरण फिल करने का रहता है। उसके बाद आप लोग का पता क्या है उसको भरने का रहता है। लास्ट में आप लोग को मिल जाता है शपथ पत्र। तो ये सबको हम लोग एक एक करके सबसे पहले फिल कर लेते हैं, यानी कि सारे डेटा को जो है भर लेते हैं। तो सबसे पहले आवेदक के विवरण में जिसमें जिसमें यहाँ पे रेड कलर का स्टार मार्क लगा हुआ है ये सबको फिल कर लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आप अपने प्रथम नेम को भरेंगे, आप लोग का मध्य नेम क्या है उसको भर लेना है, अंतिम नेम क्या है उसको फिल कर लेना है यहाँ पे। नेक्स्ट में यहाँ पे संबंध के प्रकार में आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो आप लोग जिसका भी यहाँ पे डेटा देना चाहते हैं, पिता का देना चाहते हैं, माँ का देना चाहते हैं, तो यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। तो आप लोग ऊपर में जिसको भी सिलेक्ट किए हैं उनके नेम को यहाँ पे भर लेना है। जैसे आप लोग यहाँ पे पिता को सिलेक्ट किए हैं तो यहाँ पे पिता के नेम को भर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे आईडी के प्रकार में आप लोग को बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर आधार कार्ड को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आईडी संख्या में यहाँ पे आधार नंबर को फिल कर लेना है।
उसके बाद यहाँ पे राइट साइड में यह सेवा लागू करने का प्रयोजन क्या है, आप लोग किस पर्पस के लिए जो है character certificate apply कर रहे हैं, उस पर्पस को यहाँ पे लिख लेना है। तो हम यहाँ पे स्टडी के लिए करने वाले हैं, तो हम यहाँ पे स्टडी लिख लेते हैं। अब यहाँ पे प्राप्त की अवधि में चयन करे पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही चयन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे जो है आप लोग दो तीन ऑप्शन देखने को मिलता होगा कि आप लोग डाक के द्वारा मंगवाना चाहते हैं, व्यक्ति के द्वारा मंगवाना चाहते हैं या फिर ईमेल के द्वारा मंगवाना चाहते हैं अपना character certificate. अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद अब यहाँ पे लिंक को आप लोग सेलेक्ट कर लेंगे कि आप लोग पुरुष है कि महिला है, इसको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग ईमेल आईडी को इंटर कर लेंगे। नेक्स्ट में यहाँ पे मोबाइल संख्या को भर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आयु पैनल में जो है आप अपने जन्म तिथि को भर लेंगे। जैसे ही जन्म तिथि आप लोग भर लेते हैं तो आप लोग के सामने जो है बाकी कॉलम यहाँ पे फिल हो जाता है। अब आप लोग थोड़ा सा नीचे आ जाएंगे। नीचे आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि आवेदक की फोटो और दस्तावेज अपलोड करें का यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पे अपने जो है इमेजेज को हो गया, आपका एड्रेस प्रूफ क्या है, ये सबको यहाँ पे अपलोड कर लेना है, जो मैक्सिमम जो है 200 केबी तक का होना चाहिए। तो सबसे पहले यहाँ पे चूज फाइल पे क्लिक करके जो है आप अपने पासपोर्ट साइज फोटो को अपलोड कर लेंगे। उसके बाद फाइल प्रकार में यहाँ पे तस्वीर को ही सिलेक्ट कर लेना है। नेक्स्ट में यहाँ पे फाइल के प्रकार में जो है क्लिक कर लेना है। यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन देखने मिलेगा, तो यहाँ पे प्रत्यक्ष दृश्य को जो है सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर विवरण में फोटो लिख देना है। तो फोटो अपलोड हो जाने के बाद अब यहाँ पे सेकंड में आप अपने आधार कार्ड को यहाँ पर अपलोड कर लेंगे। उसके बाद फाइल के प्रकार में यहाँ पे दस्तावेज को ही सिलेक्ट कर लेना है। नेक्स्ट में यहाँ पे चुने पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे जो है पहचान प्रमाण को सिलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर विवरण में आधार कार्ड लिख लेना है। जब आप लोग का आवेदक विवरण पूरा कंप्लीट हो जाता है तब आप लोग जो है यहाँ पे पता का जो आइकन मिल जाता है इस पर क्लिक कर लेना है। पता वाले आइकन पे क्लिक करने के बाद आप लोग के सामने जो है एड्रेस का पेज खुल जाता है। तो यहाँ पे भी जो जिसमें जिसमें रेड कलर का स्टार मार्क लगा हुआ है वही सबको फिल कर लेना है। तो सबसे पहले यहाँ पे ग्राम, नगर या फिर शहर के नेम को भर लेना है। आप लोग का ब्लॉक या फिर तहसील क्या है उसको भर लेना है। अब यहाँ पे पूछ रहा है अस्थाई के लिए भी, मतलब आपका परमानेंट एड्रेस और लोकल एड्रेस सेम है तो यहाँ पे हाँ पे टिक करेंगे। अगर सेम नहीं है तो यहाँ पे नहीं पे टिक कर लेना है। अब यहाँ पे देखेंगे कि आप लोग का देश और राज्य ऑटोमेटिक सेलेक्ट रहता है। अब नेक्स्ट में यहाँ पे जिला को सिलेक्ट कर लेंगे, यानी कि जिस भी डिस्ट्रिक्ट से आप लोग अप्लाई कर रहे हैं उस डिस्ट्रिक्ट के नेम को सिलेक्ट कर लेना है। आप लोग का थाना कौन सा पड़ता है, यानी कि पुलिस स्टेशन क्या है, उसको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे पिन कोड में आप अपने एरिया के पिन कोड को इंटर कर लेंगे। उसके बाद नेक्स्ट में यहाँ पे देख रहे होंगे रहने की अवधि, यानी कि आप लोग जो है कब से उस एड्रेस पे रह रहे हैं यहाँ पे लिख लेना है। जब आप लोग एड्रेस में पूरे डिटेल्स को फिल कर लेते हैं तो अब आप लोग के पास जो है सेकेंड स्टेप रह जाता है, यानी कि आप लोग का जो है थर्ड स्टेप रह जाता है। अब आप लोग को यहाँ ऊपर में जो मिल जाता है शपथ पत्र का एक ऑप्शन, यानी कि आइकन, इस पर क्लिक कर लेना है।
क्लिक करने के बाद आप लोग के सामने जो है शपथ पत्र खुल जाता है। शपथ पत्र खुलने के बाद आप लोग से यहाँ पे पूछ रहा है, आप किसी भी आपराधिक या देश के किसी भी भाग के रिकॉर्ड, आप या आपके परिवार के खिलाफ कोई आपराधिक कार्रवाई है, यदि है तो विवरण प्रदान करें। यदि आपके फैमिली मेंबर में किसी का जो है पुलिस केस है या फिर आपका है तो यहाँ पे हाँ पे टिक करेंगे। हाँ पे जैसे ही टिक करेंगे तो यहाँ पे जो है आपको 500 वर्ड में यहाँ पे लिख देना है कि किस रीजन से जो है आप लोग को केस हुआ था। यदि नहीं है तो यहाँ पे ना पे टिक कर लेना है, यानी कि नहीं पे टिक कर देना है। अब नेक्स्ट में पूछ रहा है कि उपलब्ध कराई गई सभी जानकारी सही है। यदि सारा जानकारी आपका जो है एक्चुअल है यानी कि सही है तो यहाँ पे जो है बॉक्स पे टिक कर देना है। जब सारे डेटा को फिल कर लेते हैं तो नीचे जो यहाँ पे जमा करे का एक आइकन मिल जाता है, इस पर क्लिक कर लेना है। अब जैसे ही क्लिक करते हैं तो यहाँ पे डिस्प्ले पे एक पॉपअप आ जाता है, जैसे यहाँ पे देख सकते हैं कृपया इंतज़ार करें। तो यहाँ पे जो है लोडिंग कंप्लीट होने दे लेना है। जैसे ही लोडिंग कंप्लीट हो जाता है तो यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका जो है सेवा अनुरोध संख्या मिल जाता है। आप लोगों ने किस डेट पे जो है अप्लाई करा character certificate के लिए वो डेट देखने को मिल जाता है। अब यदि आप लोग चाहते हैं कि इसका जो है रिसिप्ट आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे मिल जाता है प्रिंट के लिए, यहाँ पे क्लिक करें, इस पर क्लिक कर लेना है। तो जैसे देख सकते हैं, जैसे ही मैंने क्लिक करा तो डिस्प्ले में यहाँ पे स्लिप जो है रिसिप्ट डाउनलोड होने लगा है। अब इसे हम यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। तो ओपन करने के लिए इस पर क्लिक कर लेते हैं। जैसे ही क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा यहाँ पे फ़ोटो, लेटेस्ट फ़ोटो जो है यहाँ पे शो हो जाता है। मेरा अनुरोध संख्या क्या है, मैंने किस नेम से जो है अप्लाई करा है, ये सब यहाँ पे देखने को मिल जाता है। अब आप लोग पाँच से छः दिन तक इंतज़ार कर लेंगे, यानी कि जो है एप्लीकेशन को जो है अप्रूव होने दे लेंगे। तो I hope आज की ये वीडियो में आप लोग को पता चल गया होगा कि झारखंड में जो है character certificate यानी कि चरित्र प्रमाण पत्र किस तरह से बनाया जाता है। अब हम लोग मिलते हैं इसी तरह के न्यू वीडियो में न्यू अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।